Friends welcome back to my channel और मैं लेके आया हूँ ये काफ़ी अच्छी वीडियो है, आपके लिए काफ़ी सपोर्ट करने वाली है। जैसा कि आप हेडलाइन से नाम समझ चुके होंगे sports game and their term and uses ठीक है? तो इसमें कौन से गेम में क्या टर्म यूज़ होती है? बहुत बार आपसे क्वेश्चन में पूछ दिया जाता है इसी रिटन एग्जामिनेशन में कि स्मैश कौन से गेम में यूज़ किया जाता है, ड्रॉप कौन से गेम में होता है, ठीक है? तो इसके ऊपर ये वीडियो है। तो जो पहली बार देख रहे हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर वीडियो मेरा अच्छा लगा तो इसको लाइक करिए, शेयर करिए, ज़्यादा ज़्यादा बताइए लोगों को, क्योंकि लोग भी इसको अवेल कर सकें, ठीक है? और लाइक तो प्लीज़ करिए यार, बिकॉज बहुत ही लाइक कम आती है। लाइक से मेरा बूस्टअप बढ़ता है, चैनल को सपोर्ट करिए लाइक शेयर सब्सक्राइब करके। सो चलिए विदाउट टाइम वेस्ट किए मैं स्टार्ट करता हूँ बैडमिंटन। बैडमिंटन के अंदर कौन कौन से टर्मोलॉजी यूज़ होते हैं? इसके अंदर यूज़ होता है deuce, smash, drop, let, game love और डबल फॉल्ट, ठीक है। इसके बाद बास्केटबॉल में कौन कौन सा आता है टर्मोलॉजी? पीचर आता है, स्ट्राइक आता है, डायमंड आता है, बंटिंग आता है, होम और पुट आउट आता है, ठीक है। इसके बाद बोट रेस में क्या आता है? बोट रेस में कॉक्स होता है। कॉक्स क्या होता है? जो कि डायरेक्शन देता है, बोर्ड को जो डायरेक्शन प्रोवाइड करता है दैट इज कॉल्ड कॉक्स, ठीक है। उसके बाद बिलियर्ड्स में क्या आता है? बिलियर्ड्स में आता है jigger, break, scratch, canna, spot, cue, in bulk, in off, ठीक है। इसके बाद again same boating competition is that. इसके बाद बॉक्सिंग में क्या है? बॉक्सिंग में आती है jab, hook, punch, knockout, upper cut, kidney punch, okay. तो जो बॉक्सर्स होंगे उनके बारे में पता होगा। ब्रिज के अंदर क्या आता है? Revoke, ruff, dummy, light slam, grand slam, trump, diamonds, tricks, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हमारा चेस में। चेस में क्या आता है? गैम्बिट आता है, चेकमेट आता है, स्टेलमेट आता है, चेक आता है, ठीक है। अगर कोई चाहता है इस टाइप के नोट्स परचेस करना तो यहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हैं, मेरे पास नोट्स इनके अवेलेबल हैं। सो अगर आप चाहते हो एग्जाम में और अच्छा करें, टाइम कम है इनके ऊपर, तो पक्का फोकस करिए, वीडियोस को अच्छे से देखिए। मैंने जो वीडियोस अपने जनवरी और फरवरी के टाइम पे अपलोड किए थे उन वीडियोस को पक्का देखिए जो मैंने वन टू फोर के लिए बनाए थे। बहुत सारे कंटेंट उसमें से भी अगेन वन टू फाइव में भी पूछे जाते हैं। तो अगर आप चाहते हो और कि मैं और किसी वीडियोस पे लेके आऊँ वीडियोस, तो पक्का कमेंट सेक्शन में मेंशन करो सो, ठीक है। इसके बाद क्रिकेट में क्या क्या होती है? एल बी डब्ल्यू आता है, मिड एंड ओवर आता है, रबर आता है, स्टम्प्ड आता है, ऐश आते हैं, हैट्रिक आता है, लेग बाई आता है, फॉलो ऑन आता है, गुगली आता है, ग्यूली आता है, सिली पॉइंट आता है। देखिए इसमें बहुत सारे टर्मोलॉजी ऐसे हैं जो आपको पता होंगी, ठीक है। इसके बाद डक है, रन है, बिकॉज बहुत ही पॉपुलर है, ड्राइव है, नो बॉल है, कवर है, पॉइंट है, लेग स्पिन है, विकेट कीपर। आप लोग मैक्सिमम इनको देखते रहते हो, शायद इसमें ज़्यादा आपको हडल ना आए। पिच है, सीज है, बॉलिंग है, इसके बाद लेग ब्रेक है, हिट विकेट है, बाउंसर है, स्टोन बॉलिंग है, ठीक है। इसके बाद फुटबॉल में चलते हैं। फुटबॉल में क्या क्या आती है? ड्रिबल आती है, ऑफ साइड आती है, पेनल्टी आती है, थ्रो इन आता है, हैट्रिक आता है, फाउल आता है, टच आता है, डाउन आता है, ड्रॉप आता है, ड्रॉप किक सॉरी, और स्टॉपर, ठीक है। अगर आपको हैट्रिक आता है तो हैट्रिक सिर्फ उसमें नहीं सोचना कि फुटबॉल में नहीं होगा, अगर वहाँ आता है तो, ठीक है। तो फुटबॉल में भी हैट्रिक को आपने क्लिक करना है। गोल्फ में क्या होता है? गोल्फ का भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है बिकॉज आर्मी में काफ़ी फेमस स्पोर्ट्स है, गोल्फ बहुत कम मौका मिलता है, बट ये भी रेगुलर बेसिस पे होते रहते हैं, ठीक है। तो इसके बाद इसमें आता है hole, bogey, putt, steam steam, caddy, tee tee से क्वेश्चंस आ चुके हैं पहले भी, लिंक्स, पुटिंग द ग्रीन, ठीक है। हॉकी में क्या है, हॉकी में बुली होती है, हैट्रिक होता है, शॉर्ट कॉर्नर होता है, स्ट्राइक्स होता है, स्ट्राइकिंग सर्कल होता है, पेनल्टी कॉर्नर होता है, अंडर कटिंग होता है, स्कूप होता है, सेंटर फॉरवर्ड होता है, ठीक है। उसके बाद कैरी होता है, ड्रिबल होता है, गोल होता है, कैरिड होता है, ठीक है। हॉर्स राइडिंग की चीज़ें थोड़े याद रखनी है बिकॉज ये अननोन गेम्स होते हैं, जो अननोन गेम्स हैं उनको पक्का आप एक बार दोबारा सुन लीजिए वीडियोस को, ठीक है, बट उन पर पक्का फोकस करना है आपने। जैसे इसमें हॉकी में क्या है, हॉर्स राइडिंग में पंटिंग है, जॉकी है, प्लेस है, विन है, प्रोटेस्ट है, ठीक है। लॉन टेनिस में क्या है, वॉली है, स्मैश है, सर्विस है, बैक हैंड ड्राइव है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है पोलो। पोलो में क्या है, चुकर है, बंडल है, मेल्ट है। राइफल शूटिंग में क्या आती है, बुल्स आई आती है, ठीक है। रग्बी फुटबॉल में क्या होती है, ड्रॉप किक होता है और स्क्रीन होता है, ठीक है। स्क्रीन क्या होती है, इसके अंदर डायरेक्ट हिट करना, जो ऐसा सिंबल बना होता है, ये स्क्रीन हिट करना इज कॉल्ड स्क्रीन, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है स्विमिंग। स्विमिंग में बटरफ्लाई स्ट्रोक्स होते हैं, जो भी स्विमिंग के स्ट्रोक्स हैं, बेस स्ट्रोक है, बटरफ्लाई स्ट्रोक्स है, ये थोड़े पॉपुलर है इसलिए आप लोगों को पता होगा मैक्सिमम के बारे में। वॉलीबॉल में क्या है, वॉलीबॉल में जो टर्मोलॉजी यूज़ होती है वो ड्यूज़ होता है, बूस्टर होता है, स्पाइकर्स होता है, सर्विस होती है, लव होता है। रेसलिंग में क्या होती है, हैवी हाफ नेसल, ओके। तो ये कुछ टर्मोलॉजीज थे जो कि एग्ज़ाम में काफ़ी ज़्यादा पूछे जाते हैं, ठीक है। तो इनको अच्छे से सुनिए। अगर आप अगेन मैं रिपीट करते रहा हूँ, अगर किसी को नोट्स चाहिए तो इस नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं बिकॉज टाइम बहुत ही कम है। सो फोकस रहिए, तैयारी करिए अच्छी और अच्छे से एग्जाम दीजिए, ठीक है। सो अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। Thanks for watching my video. जय हिंद।